Hello students, ED ONLINE CLASSES के ऑनलाइन पोर्टल में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि हम लोगों ने स्टार्ट करी है शॉर्ट लेक्चर सीरीज़, जिसमें कि हम लोग नए नए छोटे छोटे टॉपिक्स को और जहाँ से कि मैक्सिमम हमें आउटपुट नज़र आता है। कहने का मतलब कि हम लोग 10 मिनट में ऐसे पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं कि जहाँ से हम लोगों के मैक्सिमम क्वेश्चंस आने के चांसेस रहते हैं, या मैं ये कहूँ कि मैक्सिमम क्वेश्चंस को गेन करने की यहाँ पे प्रोबेबिलिटी क्या होती है आपके लिए बढ़ जाती है। तो देखो आज इसी शॉर्ट लेक्चर सीरीज़ में अगर हम लोग बात करें तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं RAPID SAND FILTER के बारे में। इससे पहले हम लोग काफ़ी कुछ को कवर कर चुके हैं। आर्चेस हम लोगों ने शॉर्ट लेक्चर सीरीज़ में करा है और आपका स्लो सैंड फिल्टर हम लोगों ने शॉर्ट सीरीज में करा है। परमिसेबल लिमिट्स के जो क्राइटेरियाज होते हैं उसको हम लोगों ने शॉर्ट लेक्चर्स में करा है। तो आज इसी को इसी सीक्वेंस में आप लोगों की भी डिमांड थी कि RAPID SAND FILTER में भी बनाया जाए, तो जिस तरीके से आप लोगों की डिमांड होती है उसी चीज़ में वर्क किया जाता है। तो हम लोग जब RAPID SAND FILTER की बात करते हैं, देखो आप लोगों को पता होना चाहिए कि जब हम फिल्टरेशन की बात करते हैं तो हमारे पास सबसे पहले जब हम screening, aeration, sedimentation, coagulation added with sedimentation, then filter की बात करते हैं, फिल्टरेशन। तो फिल्टर में अगर हम बात करते हैं तो हमारे पास दो तरीके से, आप अगर मेनली बात करें तो दो तरीके से हमें देखने को मिलते हैं। एक होता है स्लो सैंड फिल्टर, एक होता है RAPID SAND FILTER. आगे अगर हम बात करें तो डुअल मीडिया फिल्टर भी अब आने लग गया है, लेकिन मेनली पर्पस में अगर बात करें तो दो ही आप लोगों के पास होते हैं। तो कुछ क्या थी कि स्लो सैंड फिल्टर में हम लोगों को डिसएडवांटेजेस देखने को मिली थी, जैसे कि हमें स्लो सैंड फिल्टर में ये लगा था कि हमारा जो पानी है वो कम फिल्टर हो पा रहा है, एरिया भी वहाँ पे हमें ज़्यादा देखने को मिल रहा है, तो हम लोग उसे रूरल एरियाज़ में ही प्रेफर करते हैं। कहीं ना कहीं अगर हम लोग बात करें तो उसकी एफिशिएंसी हमें बहुत अच्छी देखने को मिलती है इसके कंपैरिजन में, रैपिड के कंपैरिजन में, क्योंकि उसकी एफिशिएंसी हमें 98% तक देखने को मिलती है। कहने का मतलब इतने माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हमारे किल हो जाते हैं और यहाँ पे हमें 90% तक एफिशिएंसी देखने को मिलती है। लेकिन बात यह है कि आप अगर हम लोग अगर स्लो सैंड फिल्टर से पानी को क्या कर रहे हैं, प्योरीफाई कर रहे हैं, उसके बाद तुरंत तो हम लोग सप्लाई नहीं करते हैं, क्योंकि उसके बाद तो हमारे पास एक और प्रोसेस आती है जिसे हम डिसइंफेक्शन कहते हैं, जिसमें हम लोग जो भी हमारे बैक्टीरियाज हैं उनको हम लोग किल कर रहे हैं। तो हम लोग जब हमारे पास फिल्टरेशन के बाद एक और प्रोसेस है कि हम लोग डिसइंफेक्शन कर सकते हैं, तो क्यों फिर हम लोग, अ, स्लो सैंड फिल्टर के साथ जाएं, फिर तो हम लोगों को रैपिड के साथ चले जाना चाहिए। एफिशिएंसी जरूर कम है लेकिन फिल्टरेशन रेट बहुत अच्छा है, लैंड की भी कम रिक्वायरमेंट है, तो हम लोग किसके साथ चले जाएंगे, रैपिड के साथ चले जाएंगे। तो इसी सीक्वेंस में ये तो मैंने आप लोगों को थोड़ा सा एडवांटेज बताया कि RAPID SAND FILTER में क्या एडवांटेज हमें देखने को मिलता है। चलिए इसके जो 10 पॉइंट्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं, जहाँ से कि आप लोग देख भी रहे हैं कि 10 मिनट में 10 मार्क्स, तो इसको हम लोग कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग बात करें, जब आप लोग रेट ऑफ फिल्टरेशन की बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं कि स्लो सैंड फिल्टर के अगर हम फिल्टरेशन रेट की बात करें तो इसके क्या होता है, 30 टाइम्स होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो एक क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ से बनता है कि स्लो सैंड फिल्टर के 30 टाइम्स रेट ऑफ फिल्टरेशन हमें देखने को मिलता है RAPID SAND FILTER का। कहने का मतलब 30 टाइम्स ज्यादा।
पानी को ये क्या कर पा रहा है? प्योरीफाई कर पा रहा है। क्योंकि देखो, एक मीटर स्क्वायर में एक घंटे में तीन हज़ार लीटर पानी को ये कर ले रहा है। ये क्या कर रहा था? एक मीटर स्क्वायर में एक घंटे में हंड्रेड लीटर पानी को ही प्योरीफाई कर पा रहा था। इसका मतलब ज़्यादा पानी को कौन प्योरीफाई कर पा रहा है? भाई ये कर पा रहा है, क्योंकि फिल्टरेशन रेट इतना हाई है इसका, थर्टी टाइम्स। एक क्वेश्चन आपका ये बन गया। सेकेंड हमारे पास क्वेश्चन बनता है कि इफेक्टिव साइज सैंड पार्टिकल्स का कितना होता है। तो हम लोग कहते हैं पॉइंट थ्री फाइव से लेके five five point three five M M से लेके point five five M M हमें देखने को मिलता है। जब हम स्लो सैंड फिल्टर की बात करते थे तो वहाँ पे हमारा पार्टिकल साइज कम होता था, इसीलिए हम लोग कहते थे कि जो हमारा कोagulation एडेड विद सेडिमेंटेशन से पानी आता है उसको हम लोग स्लो सैंड फिल्टर से पास नहीं करवाते हैं, क्योंकि वहाँ पे आपका सैंड पार्टिकल का साइज काफ़ी कम है। यहाँ पे क्या है, सैंड पार्टिकल साइज हमें ठीक देखने को मिलता है, तो इससे हम लोग कोagulation एडेड विद सेडिमेंटेशन से जो पानी आता है उसको पास करा सकते हैं। इसी तरीके से नेक्स्ट हम लोग बात करें तो कोफिशिएंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी की, यहाँ पे हमारे पास कोफिशिएंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी रहता है। थर्ड क्वेश्चन ये बनता है कि कोफिशिएंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी कितना है, तो हम लोग कहते हैं कि 1.2 से लेके 1.6। और जब हम लोग स्लो सैंड फिल्टर में बात करते थे तो हम लोग क्या कहते थे, 3 टू 5 हमें देखने को मिलता था, जनरली 5 हम लोग कहते हैं। यहाँ पे हम लोगों ने क्या कहा, 1.2 टू 1.6। एफिशिएंसी की बात करें तो वहाँ पे एफिशिएंसी हमारी 98% तक देखने को मिलती थी और यहाँ पे रैपिड में कितनी देखने को मिल रही है, 90% देखने को मिलती है। फिफ्थ क्वेश्चन, वहाँ पे क्या था, वहाँ पे हम लोग क्या कर रहे थे, जो भी हमें अगर क्लीनिंग करनी होती थी, अगर हमें अपने फिल्टर की क्लीनिंग करनी होती थी तो हम उसकी सैंड की लेयर जो थी उसको टॉप टू सेंटीमीटर से थ्री सेंटीमीटर तक की लेयर को हटा देते थे और उसको न्यू सैंड लेयर से रिप्लेस कराते थे। लेकिन अगर हम यहाँ पे बात करें तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे बैक वॉशिंग की प्रोसेस रहती है। कौन सी प्रोसेस रहती है आप लोगों की, यहाँ पे बैक वॉशिंग की प्रोसेस हम लोगों को देखने को मिलती है। वहाँ पे क्या कर रहे थे, सैंड की लेयर को रिप्लेस कर रहे थे। यहाँ पे क्या कर रहे हैं, बैक वॉशिंग कर रहे हैं। बैक वॉशिंग के लिए आप लोगों को कितना पानी चाहिए हो रहा है, दो परसेंट से लेके फाइव परसेंट तक का फिल्टर वाटर हम लोगों को चाहिए होता है बैक वॉशिंग के लिए। इसके बाद कि ये टाइम टेकन कितना चाहिए बैक वॉशिंग के लिए, तो हम लोग कहते हैं कि पंद्रह मिनट से लेके तीस मिनट तक का टाइम पीरियड हमें लग जाता है बैक वॉशिंग के लिए। साथ ही साथ ये फिफ्थ क्वेश्चन हो गया, ये सिक्स्थ क्वेश्चन हो गया। अब नेक्स्ट हमारे पास आता है कि नंबर ऑफ फिल्टर्स हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो वहाँ पे तो आप लोगों को मैंने बताया था कि जितना प्लान एरिया होता है उसके अकॉर्डिंग हमारे पास एक टेबल होती है, तो हम लोग नंबर ऑफ फिल्टर्स को कैलकुलेट कर लेते हैं स्लो सैंड फिल्टर में। लेकिन यहाँ पे आप लोगों के पास क्या होता है, एन इज इक्वल टू ये हमारा नंबर ऑफ फिल्टर रहता है और one point two two under root of Q D, और क्यू डी ये जो ये हमारा डिजाइन डिस्चार्ज होता है इसको हम लोग किस में रखते हैं, एम एल डी में रखते हैं, मिलियंस लीटर्स डे में, ठीक है, इसमें हम लोग इसे रखते हैं। तो समझ पा रहे हैं आप लोग, तो यहाँ से हम लोग नंबर ऑफ फिल्टर्स को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ से सेवन क्वेश्चन आप लोगों का बन गया, सात पॉइंट्स बन गए। एट पॉइंट्स में हम लोग जाएं तो जब हम लोग बैक वॉशिंग कराते हैं, ठीक है, तो बैक वॉशिंग में हम लोग क्या कहते हैं कि जो उसकी वेलोसिटी रहती है उस वाटर की, वो वेलोसिटी रहती है फिफ्टीन सेंटीमीटर पर मिनट से लेके नाइन्टी सेंटीमीटर पर मिनट तक, समझ पा रहे हैं। और इसमें क्या होता है कि जो अगर हम डेप्थ की बात करें, जितना हमारा सैंड फिल्टर मीडियम है उसमें हमारी जो डेप्थ देखने को मिलती है वो देखने को मिलती है 2.5 मीटर से लेके 3.5 मीटर तक, समझ पा रहे हैं।
और इसी तरीके से दसवें पॉइंट में हम लोग कहते हैं कि यहाँ पे हम लोग हमेशा एक एडिशनल यूनिट को हमेशा प्रोवाइड कर, करके रखते हैं कि स्टैंड बाय यूनिट कि अगर सपोज़ एक फ़िल्टर में हमारी बैक वॉशिंग हो रही है तो तब तक हम दूसरे फ़िल्टर को लगा लेंगे, दूसरा फ़िल्टर क्या आ जाएगा, यूज़ में आ जाएगा। समझ पा रहे हैं? तो यहाँ पे आप लोगों ने ये सारे पॉइंट्स ध्यान रखने हैं जब हम लोग RAPID SAND FILTER की बात करते हैं। तो RAPID SAND FILTER में रेट ऑफ फिल्टरेशन थर्टी टाइम्स ज़्यादा, इसके पार्टिकल्स की साइज बात करें सैंड पार्टिकल्स की तो 0.35 से लेके 0.55, इसकी कोफिशिएंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी की बात करें तो 1.2 से 1.6, इसकी एफिशिएंसी की बात करें तो 90 परसेंट, फिल्टर वाटर दो परसेंट से पाँच परसेंट फिल्टर वाटर यूज़ होता है। अगर बैकवॉशिंग के टाइम पीरियड की बात करें, फॉर्मूले की बात करें कि N is equal to one point two two under root of Q D. Q D क्या है आप लोगों का डिजाइन डिस्चार्ज है, जिसको हम लोग मिलियन लीटर्स पर डे में कहते हैं। क्लियर है यहाँ तक सभी लोगों को? तो हम लोग यहाँ पे क्या बात करते हैं कि एडिशनल यूनिट को हम लोग यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं एज अ बैकअप के लिए, या हम लोग इसे कह सकते हैं स्टैंड बाय यूनिट भी आप लोग इसे कह सकते हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने ध्यान रखना है कि आप लोगों को क्या क्या चीज़ें यहाँ पे याद रखनी है कि कौन कौन से आपका पार्टिकल साइज रहेगा, सैंड पार्टिकल्स क्या रहेगा, एफिशिएंसी आप लोगों की क्या रहेगी। मैंने आप लोगों के इसके एडवांटेजेस भी मैंने आप लोगों को काउंट करा दिए हैं कि RAPID SAND FILTER को हम लोग क्यों कहें कि हम लोग स्लो सैंड फिल्टर से ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया कि स्लो सैंड फिल्टर की ये एडवांटेज तो है कि उसकी एफिशिएंसी क्या है कि 98 परसेंट से 99 परसेंट तक देखने को मिल जाती है। लेकिन जब अगर हम लोग रैपिड की अगर इसकी बात करते हैं तो इसमें हम लोगों की एफिशिएंसी कितनी देखने को मिल रही है, 90 परसेंट देखने को मिल रही है। तो भी हम लोग इसको क्यों प्रेफर कर रहे हैं, मैंने आपको बताया कि फिल्ट्रेशन के बाद ही पानी सप्लाई नहीं होता, उसके बाद उसको डिसइंफेक्शन के थ्रू भी जाना पड़ता है। तो जब डिसइंफेक्शन एक प्रोसेस बची हुई है तो क्यों ना फिर हम लोग ये एडवांटेज के साथ चलें कि जहाँ पे लैंड भी कम यूज़ हो रहा है और जहाँ पे फिल्टरेशन रेट भी अच्छा है, ठीक है, ज़्यादा पानी फिल्टर हो रहा है, तो फिर हम लोग किसके साथ जा सकते हैं, RAPID SAND FILTER के साथ जा सकते हैं। तो ये जितने भी पॉइंट्स मैंने आप लोगों को लिखाए हैं ये सारे के सारे आप लोगों ने ध्यान रखने हैं, क्योंकि यहाँ से बहुत क्वेश्चंस बनते हैं। स्लो सैंड फिल्टर से भी क्वेश्चन बनते हैं, रैपिड से भी बहुत क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलते हैं। इससे ज़्यादा कोई भी आप लोगों के क्वेश्चन नहीं बनेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जाता है कि अगर हम लोगों से बात की जाए स्लो सैंड फिल्टर का कंपैरिजन किया जाए इसके साथ, तो आप लोगों से पूछा जाता है इफेक्टिव साइज और यूनिफॉर्मिटी, कोफिशिएंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी में किसकी ज़्यादा किसकी कम। तो आप लोगों को पता होना चाहिए इफेक्टिव साइज इसका ज़्यादा होता है रैपिड का, ठीक है, जो सैंड का साइज पार्टिकल साइज की बात हो रही है। और जब हम लोग स्लो सैंड फिल्टर की बात करते हैं तो उसमें हमें कम देखने को मिलता है, ठीक है। इसी तरीके से कोफिशिएंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी की बात करें तो यहाँ पे one point two two one point six देखने को मिलता है। वहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी की बात करें तो कितना देखने को मिलता है, थ्री टू फाइव हमें देखने को मिलता है। तो ये दोनों दोनों पॉइंट्स आप लोगों ने ध्यान में रखने हैं। और जब हम लोग नंबर ऑफ फिल्टर्स कैलकुलेट करते हैं तो यहाँ पे one point two two under root of Q D से कैलकुलेट करते हैं, और वहाँ पे जो हमारा प्लान एरिया होता है उसके अकॉर्डिंग हमारे पास नंबर ऑफ फिल्टर्स आते हैं। तो होप्स हो कि आप लोगों को ये सेशन पसंद आया होगा। इसी तरीके से आप लोगों के लिए शॉर्ट लेक्चर सीरीज में दस मिनट की वीडियो बनाते रहेंगे, तो आप लोग जरूर अपने कमेंट्स से जरूर बताएँगे आप लोग कि आप लोगों को वीडियो कैसी लगी। और आने वाले टाइम में आप लोग किसमें वीडियोस देखना चाहते हैं, क्योंकि आप लोगों के जो कमेंट्स होते हैं उसी के अकॉर्डिंग मैंने ये, ये वाली वीडियो भी आप लोगों की बनाई थी। चलिए thank you so much and all the very best. Thank you.